साधना से सिद्धी में आसन और दिशा का भी महत्व होता है गुरुगीता में साधना जीवन के रहसियों का बिपुल्वंडार है योगिक रहस, मांत्रिक रहस एवं यांत्रिक रहस इसमें अलोकिक रूप से गुथे हुए है अनुभो संपन साधक जानते हैं कि साधना साधक की अपने साध्य के साथ गहरे सावंजश लए और अंत्रतो गत्वा संपूर्ण विलए योग विसर्जन होने का सत्य है यह लए मूलतह विचारों योग भावों की होती है इसकी प्रगाड़ता योग परिपक्ता पर ही साधना की सपलता निर्भर है पर अंत्व यह कार इतना आसान नहीं है इसमें अनेकों विघ्णों विछेपों योग अंतरायों का सामना करना पड़ता है इसमें से कई परिस्थिती जन्य होते हैं तो कई प्रारब्ध जन्य है परिस्थितियों में स्थान, काल, परिवेश योग घटना चक्रों की गरना भी की जा सकती है तो प्रारब्ध का पूरा दारो मदार सुख्ष्म संसकारों योग कर्म वीजों पर निर्भर करता है प्रकारांतर से योग प्रारब्ध ही परिस्थितियों की जन्म दाता है इनका सदुपयोग, दुरुपयोग अपने विवेख योग पुरशार्थ पर निर्भर है किसी दुशकर प्रारब्द बस इनकी संपूर्ण समाप्ती हो सके तो भी इन्हें समाप्त प्राय तो किया ही जा सकता है बस जनुरत सही साधना उपक्रमों के चैन और उनकी उपयोग की है इन साधना और क्रमों में काल, महुर्थ, मंद्र, पूजा उप्चार के साथ दिशा यूंग आसन का चैन भी महत्पुर्ण है कतिपए वुद्धी बादी इस कथन पर संदेह कर सकते हैं पर जिनकी वुद्धी सुख्ष्म ग्राही है स्विष्टी के विभिन उर्जा प्रवाहो चुम्बकत्व यूंग जैविद्ध्ध की सामर्थ से जो परचित है उन्हें इस कथन में मर्म तक पहुँचने में समय न लगेगा पूजा उपचार यूंग तत संबंधी उपक्रम इन्ही के संतुलित सदिप्योग के लिए है गुरु गीता के पिछले क्रम में भगवान सदाशिव के वचनों को प्रस्तूत करते हुए कहा गया है कि गुरु गीता का विदवत अनुष्ठान स्वेम में एक समर्थ उपचार है यह काल यूंग मृति के भहे का कारण हरने वाला है सभी संकट इस अनुष्ठान से नश्ठ होते है साथ ही इससे यक्ष, राक्षस, भूत, चोर यूंग व्याग्र के भहे का कारण भी होता है इसके जब से नकिवल व्याधियां दूर होती हैं बलकि सभी सिध्धियों यूंग अलोकिक शक्तियों की प्राप्ति होती है यहां तक की इसके जब मात्र से सम्मोहन, वशीकरण, आदी की तांत्रिक शक्तियां भी प्राप्त होती है इन तांत्रिक शक्तियों की प्राप्ति में आसन यूंग उप्युक्त दिशा के चुनाव का विशेष ध्यान रखना पड़ता है भगवान सदाशिव इस सत्य को चिताते हुए माता भवानी से कहते हैं वस्त्रा सनेच दारिद्रम पाशाने रोग संभवा मेदिन्याम दुख मापनोती काश्टे भवती निश्वलम कृष्णा जिने ज्यानसिद्धी मुक्ष स्रिब्राग्र चर्मानी कुशासने ज्यानसिद्धी सर्वसिद्धी स्तू कंबले कुशर्वा दुर्व्या देवी आसने सुब कंबले उपविश्य ततो देवी जपे देकाग्र मानसा धेयम शुक्लम्च शांत अर्थम व्यसने रख्ता तनम्ति अभिचारम कृष्ण वर्णम पीत वर्णम धनागमे उत्तरे शांती कामस्तू वेश्य पुर्व मुखो जपेद दक्षिने मारणम प्रोक्तम फश्मेच धनागमः अर्थात वस्तरासन पर साधना करने से दरिद्रता आती है पत्थर पर साधना करने से रोग होते हैं धर्थी पर बैठकर साधना करने से दुख मिलता है और काश्ट आसन अर्थात लकडी पर की गई साधना निश्वल होती है काले हिरन के चर्म पर साधना करने से ग्यान की प्राप्ती होती है और व्याग्र चर्म पर साधना करने से मौक्ष की प्राप्ती होती है कुष्ट के आसन पर साधना करने से ज्ञान सिद्ध होता है जबकि कंबल पर बैठ कर साधना करने से सर्व सिध्या मिलती है भगवान शिव कहते हैं हे देवी इस गुरु गीता का स्वाध्याय कुष्ट के आसन पर दूब के आसन पर अत्वा श्वेत कंबल के आसन पर बैख कर करना उचित है शांती प्राप्ति के लिए श्वेत आसन पर वशी करन के लिए रक्त वर्ण के आसन पर संबोहन के लिए काले आसन पर योंगधन प्राप्ति के लिए पीले आसन पर बैख कर साधना करनी चाहिए इस क्रम में उत्तर दिशा शान्ती कारियों के लिए, पुर्व दिशा वशी करन के लिए, मारन कर्म के लिए दक्षिन दिशा, योंग धन प्राप्ती के लिए पश्चिम दिशा उप्युक्त मानी गई है गुरु गीता के इन मंत्रों की रहस से वानी, उनके लिए अतियुप योगी है, जो साधना विज्ञान पर विशेश अनुसंधान के उच्सुख है, इनकी विज्ञानिक्ता को वे अपने प्रियोगों से चरितार्थ कर सकते हैं इस संदर्म में महराष्ट के एक संथ वामन पंडित का प्रसंग बड़ा ही मर्मशवर्शी है, वामन पंडित समर्थ रामदास के समकालीन थे, इनका जन्न वीजापूर में हुआ था, योग विद्याध्यन काशी में, काशी में रहते ही भगवान विश्वनात की किरपा से इनकी साधना रुची तिब्र हुई, परन्तु साधना की तिब्र एक्षा के वावजूर इनका संकल्प बार बार टूब जाता था, मन भी सदा अशांत रहता, समझवे नहीं आ रहा था, कि क्या करें, कई बार तो ये अपनी इस्थिती से इतना खिन्न हो जाते थे, कि अंत हताशा से भर जाता था, मन सुचता कि जो जीवन उद्दिश प्राप्ती में निरर्थक है, उसे रख कर ही क्या करें, इस निराशा के कुहासे में कोई मार्ग नहीं सुचता था, जब तो करते पर मन न लगता, साधना बार बार भंग हो जाती, इसलिए एक तो दिन में ही इ पीश भी हो जाती, कुछ प्रारब्ध भी विप्रीप था, और कुछ निराशा का असर इनका सरीर भी रोगी रहने लेगा, आखे दिन एक दिन इनका धैर विचलित हो गया, और इन्होंने सोचा कि आज अपने आप को मा गंगा में समर्पित कर देंगी, इस निष्चे के सा थी, वे गंगा के मनी करने का घाट पर आविर, बस अंधकार की प्रतिक्षाती की अंधेरा हो और चुपके से देह का विसरजन कर दे, अपने इन चिंतन में डूबे, वे भगवान से प्रार्तना कर रहे थे, हे प्रभु, मैं चाह कर भी इस देह से तप नहीं कर सका, हे प् करना जो साधना करने में समर्थ हो, ऐसा मन देना है मेरे स्वामी, जिसकी बृतिया तप से विग्नकारी नहो, स्री बामन पंडित अपनी प्रार्तना के इन ही भाव में लीन थे, उनकी आखों से निरंतर अश्रुपात हो रहा था, सुर्यास्त कब अंधेरे में बदल गया, उने पता ही नहीं चला, उनको चेत तो तव आई, जब एक व्रिद सर्यासी ने उने सचेत किया, उन सर्यासी माहराज के चेताने से, इनकी आखे खुली, आखे खुलने पर, इनूने देखा, कि उन बयो व्रिद सर्यासी का दाया हाथ इनके सेर पर था, और वे कह रहे थे, साधना में बाधाय आना सौभाविक है परंतु तुम्हें परशान होने की आवशक्ता नहीं है मैं तुम्हें वीज मंतर का उपदेश देता हूँ इसका नियमित जब करो परंतु ये जब तुम्हें कुश के आसन पर बैठ कर उत्तर दिशा की और मुख करके करना होगा इस त पर्वामन पंडित ने उन सन्यासी महराज के निर्देश के नुसार साधना प्रारम भकी शिग्र है उनकी साधना सिध्धी में बदल गई उन्होंने अध्यात्मतत पर अनेक रंतों का स्रजन किया अंतस्त के सभी विछेप स्वताही गहन शांती में बदल गए उन्हें की महत्ता के साथ गुरू के महत्तों का बोध हो गया